नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है nimona. ये नॉर्थ साइड स्पेशली यूपी और बिहार की फेमस डिश है जो फ्रेश मटर से बनाई जाती है। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी, लाइक शेयर और SUBSCRIBE ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हम। nimona जो है वो हमेशा फ्रेश मटर से ही बनता है। तो यहाँ पर हमने ली है दो कप फ्रेश मटर। तो मटर हमें ध्यान रखना है कि मटर एकदम ताज़े होने चाहिए और कच्चे होने चाहिए। कच्चे का मतलब है मीठे होने चाहिए। और साथ में हमने एक मुट्ठी अलग से रखी है कि जो जो कि हम बाद में यूज़ करेंगे। तो पहले हम मटर जो है उसको ग्राइंडर में डालेंगे और हम उसका बनाएंगे एक दरदरा सा पेस्ट। तो ये देखिए हमने पेस्ट यहाँ बना लिया है। पेस्ट आप देख सकते हैं कि हमने इसको बिल्कुल महीन नहीं रखा है, थोड़ा सा दरदरा रखा है। तो चलिए नेक्स्ट हम बनाते हैं हमने हरे मसाले। तो हरे मसाले के लिए हमने यहाँ पर लिया हरा धनिया, चार हरी मिर्ची, हरा लहसुन, एक छोटा प्याज, एक छोटा अदरक का टुकड़ा। तो अब हम इसका भी पेस्ट बनाएंगे। तो ये देख सकते हैं हमने इसका भी पेस्ट बना लिया है। तो यहाँ पर हमने दो नॉर्मल साइज़ के आलू है जो कि हमने छोटे-छोटे पीसेस में काट के रखा है। अब हम इनको सबसे पहले फ्राई कर लेंगे। तो तेल हमें उतना ही यूज़ करना है जिसमें आलू अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। तो यहाँ पर तेल गर्म हो चुका है, अब हम इसमें आलू डाल देंगे। तो आलू को जो है गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। जो लोग हेल्थ कॉन्शियस और फ्राइड चीज़ें खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस केस में क्या कर सकते हो, आप उबला हुआ आलू भी यूज़ कर सकते हो, पर वो आपको लास्ट में डालना है। तो यहाँ पर जो है आलू हमारे गोल्डन फ्राई हो चुके हैं अच्छी तरह से। तो अब हम इसको निकाल देंगे। तो आलू फ्राई करने के लिए हमने ऑलरेडी यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल डाला था, तो मैं लगभग दो सर्विंग स्पून ऑयल इसमें से निकाल दूंगी और बचे हुए तेल में जो है हम डालेंगे मटर का पेस्ट। अब हम मटर के पेस्ट को तेल में अच्छी तरह से भून लेंगे। लगभग दस से पंद्रह मिनट इसको लगेंगे। तो हमें इसको तब तक भुनना है जब तक इसका पूरा मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। तो साथ-साथ में इसको चलाते भी रहना है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर तो मटर के पेस्ट का जो है कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज हो रहा है। तो इस स्टेज पे जहाँ पर आपको लगे कि मटर एकदम सेपरेट हो रहा है, जो पेस्ट एकदम सेपरेट हो रहा है, तो ग्रैन्यूल्स बन रहे हैं इसमें, तो इसका मतलब है कि पेस्ट जो है अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अब हम इसको निकाल देंगे। तो हमने जो तेल ऑलरेडी निकाल के रखा था हम वो तेल फिर से कढ़ाई में डाल देंगे, उसी तेल को यूज़ करेंगे। और जो ही तेल गर्म हो जाएगा हम उसमें डाल देंगे एक टीस्पून हींग और साथ में डालेंगे जो हमने हरा मसाला का पेस्ट बनाया था वो। और अब इसको भी हम तेल में अच्छी तरह से भुन जाएंगे जब तक पूरा इसका जो है ऑयल सेपरेट ना हो जाए।
तो बीच बीच में इसको चलाते भी रहना है ताकि ये कढ़ाई के साथ चिपक ना जाए। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मसाला जो है अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून भुना हुआ जीरे का पाउडर, साथ में डालेंगे एक चौथाई टीस्पून हल्दी। हल्दी इसमें बिल्कुल थोड़ी सी डालनी है। तो इन मसालों को भी हम पेस्ट के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। तो ये हमें ध्यान रखना है कि जो भी हम मसाले डालेंगे, चाहे वो पेस्ट हो या नॉर्मल हो मसाले हो, तो भुनना बहुत अच्छी तरह से ताकि कच्चापन ख़त्म हो जाएँगे। तो यहाँ पर हमने एक टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी, तो वो भी हम इस हरे मसाले के साथ मिक्स कर देंगे। और साथ में जो हमने टमाटर मटर जो है ऑलरेडी जो अलग निकाल के रखे थे एक मुट्ठी, वो भी हम इसमें डाल देंगे ताकि साथ में मटर भी पक जाएँ। तो अब हम इसको तब तक भुनेंगे जब तक कि टमाटर जो है अच्छी तरह से भुन जाएँगे और मटर जो है वो थोड़े से पक जाएँगे। तो लगभग इसमें पाँच मिनट, पाँच से सात मिनट लग जाएगा मटर को पकने में और टमाटर को अच्छी तरह से भुनने में। तो थोड़ा सा ऑयल सेपरेट होना चाहिए, तो उस स्टेज पे आपको लगेगा कि हाँ टमाटर हमारे अच्छी तरह से पक गए हैं। तो ये आप यहाँ देख सकते हैं टमाटर भी अच्छी तरह से भुन गए हैं और मटर भी जो है सॉफ्ट हो चुका है यहाँ पे। तो अब हम इसमें डालेंगे जो हमने मटर का पेस्ट भुन के रखा था वो हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो साथ में हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो इसको मिक्स कर लेंगे। अब हमने जो आलू ऑलरेडी शैलो फ्राई करके रखे थे तो वो भी इसमें मिक्स करेंगे। तो आलू हमारे लगभग 50% जो है हमारे पक चुके हैं जब हमने इसको फ्राई किया था। तो अब मैं इसमें डालूँगी लगभग डेढ़ गिलास पानी। तो पानी हम उतना ही डालेंगे जितना हमें आलू को पकाने के लिए चाहिए। तो यूजुअली इसमें ग्रेवी जो रहती है तो हल्की सी पतली रहती है, तो आप उसमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी भी यूज़ कर सकते हो, तो पूरा आप पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास पानी डाला है। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसको ढक के पकाएँगे लगभग पाँच मिनट के लिए। पर हीट जो है हमें यहाँ पे रखनी है बिल्कुल लो रखनी है ताकि आलू जो है बिल्कुल अच्छी तरह से इसमें फ्लेवर्स आ जाएँ। तो ये देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कलर एकदम ग्रीनिश कलर, तेल सा ऊपर आया है ग्रीनिश कलर सा। तो nimona हमारा जो है लगभग तैयार हो गया है। तो लास्ट इंग्रेडिएंट जो इसमें बचा है रहना ऐड करना वो है गरम मसाला। तो यहाँ पर मैं जो है इसमें डालूँगी एक टीस्पून गरम मसाला और इसको फिर से मिक्स करेंगे। तो nimona जो है हमारा लगभग तैयार है। तो चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं।
आप इसको खा सकते हैं गर्मा-गर्म चावल या रोटी के साथ। आप इस रेसिपी को बिल्कुल ट्राई करिए इसी तरीके से जैसे हमने आपको बताई है। तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, SUBSCRIBE करना ना भूलें हमारे चैनल को। चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए धन्यवाद।